Hello friends, welcome to Career Point Sirji YouTube channel. साथियों, KVS वैकेंसी की ऑफिशियल आंसर की जारी हो चुकी है, तो इसमें 10 मार्च तक आप लोग चैलेंज कर सकते हैं। तो 10 मार्च के बाद इसकी करेक्ट आंसर की जारी होगी, उसी के बाद डिसाइड होगा कि आपके एक्चुअल मार्क्स कितने हैं। तो इसमें ज़्यादातर 2-4 मार्क्स ही आपके प्लस माइनस हो सकते हैं, क्योंकि मान लीजिए किसी क्वेश्चन में चैलेंज किया गया है तो उसमें कुछ कैंडिडेट्स के फिर मार्क्स बढ़ेंगे, जबकि कुछ कैंडिडेट्स के मार्क्स उसमें घट जाएंगे। तो उम्मीद है कि 16-17 मार्च तक इसकी रिवाइज आंसर की जारी हो जाएगी। उसके बाद ही आपके एक्चुअल मार्क्स का पता लगेगा कि आपके एक्चुअल मार्क्स कितने बन रहे हैं। आंसर की जारी होने के बाद सभी के मन में यह सवाल है कि कट ऑफ कितना जाएगा। कट ऑफ को लेकर सभी के अलग-अलग अनुमान है, तो एक्चुअल कट ऑफ कितना जाएगा ये किसी को नहीं पता, सबके सिर्फ इसमें अनुमान है। तो यहाँ पर हमने एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ तैयार किया है। सबसे पहले हम बात करते हैं प्राइमरी वैकेंसी की। प्राइमरी में लगभग 6000 सीटें हैं, तो यहाँ पर हम मान लेते हैं इसमें जो कट ऑफ जाएगा वो 60% से ऊपर जाएगा। 180 नंबर की ये परीक्षा थी, तो इसमें जो 60% वो 108 मार्क्स बन रहे हैं। तो यहाँ पर हम मान लेते हैं जनरल का कट ऑफ 110 से 115 के बीच जाने का अनुमान है। तो अगर आपका कट ऑफ 110 से ऊपर है तो आपको इंटरव्यू की तैयारी कर लेनी चाहिए। अगर आपका कट ऑफ 110 से कम है तो आपके चांस बहुत ही कम है। इसी तरह से ई डब्ल्यू एस में 108 से 112 तक आप सेफ हैं, जबकि ओ बी सी में 105 से 110 अगर आपके मार्क्स हैं तो आपको इंटरव्यू की तैयारी कर लेनी चाहिए। एस सी में 95 से 100, एस टी में 95 से 100। इसके बाद हम टी जी टी का कट ऑफ देखते हैं। टीजीटी में जनरल कैटेगरी में 115 से 120 के बीच जाने का अनुमान है। ईडब्ल्यूएस में 110 से 115, ओबीसी में 105 से 110, एससी में 100 से 105 तक और एसटी कैटेगरी में 95 से 100 तक। इसके बाद हम पीजीटी का कट ऑफ देखते हैं। पीजीटी में जनरल कैटेगरी में 105 से 110, ईडब्ल्यूएस में 105 से 108, ओबीसी में 95 से 100, एससी में 85 से 90 और एसटी में 85 से 88 का जाने का अनुमान है। तो साथियों, ये हमारा एक्सपेक्टेड कट ऑफ था, इसी के अनुसार आप तैयारी कर सकते हैं। उम्मीद है कि कट ऑफ इसके आसपास ही जाएगा।